सातना शिरी वाहे गुरू साहेब जीयो परम सन्मान्यो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगजी वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते काल्योग विच पस्रे होय चूट, पाखंड, अतारम अते जुलम नू मिटाण खातर, अग्यानता अते परमादेय अंदेरे विच फसे मनुखानू ग्यान रूपी चानन देके सिद्धे रस्ते पौंड लई जदो शिरी गुर नाने देव जी महराज ने पहली उदासी तारन की थी, ता सुल्तानपूर लोदी नो चालके कुर्कशेतर, हर्दवार, दिल्ली, अलीगड, कानपूर, लखनव, प्रियागाद, कई थामा तो हुंदे होय, लोकानू सचे काल पुरक, वाहे गुरू नाल जोड़ दे होय, अते सच्चा अपुदेश दे होय, शिवरात्री दे, महान ते हार दे देन, सम्मत पंद्रां सो त्रेट बिकर्मी विच, कांशी दी तर्ती ते, पाई मर्दाने, अते पाई बाला जी सहित, आ चर्न पाई, शैर तो बार एक रमनीक बाग विच बने होय, ए एक थड़े ते बिराजमान होय, पाई मर्दाने ने पुछया, महाराजी, एस सुंदरते पर फुलित बाग किस दा है, इस दा मालक कौन है, तो गुरु जी कैन लगे, इस दा मालक, करतार आप ही है, पर करतार ने एस समय, जिसनो एस सौंपया है, आप ही हुने, तो अड़े पास आजाएगा, तुसी करतार नल जुडो, रवाव छेडो, पाई मर्दाने ने सत बचन कह की, रवाव दियां तरवां ते हाथ फेरया, ता उस विच्चों सत करतार, सत करतार दी अवास और लकी, सारा बाग गुझ उठया, मानो गगन मंडल विच उड़दे पंची वी, एह अलोकेक तो नी सुनके, मुगद हो गए सन, राज आंदे राही, रस्ते पटक के, साथ गुर जी दे चर्ना विच आजुडे, सात नाम दे प्रेम प्याले, पी-पी, मतवाले हो हो जान लगे, इतने विच एक पंडत, गोपाल शास्त्री वी, ओथे आ पहुंचे, मन मोह और नी सूरत वेख दियां ही, मान विच डाड़ी खेच पई, होर नेड़े होए, कन्ना विच सत करतार दी तुनी कुणजी, ता गुरु चर्ना नाग जुड गए, कीरतन समाप्त होया, साथ गुरां दे कमल लैंड खुले, नजर गोपाल पंडत ते पई, पंडत जी, नद विश्माद हो चरना ते सेर रखके पए रहे ता शिरी गुर्णान्ग देव जी महराई ने अपने पुवेतर हंस्त कमला नार्ग ओना दा सेर उठाया काफी समा प्रेम दे वातावर्न विच बचन बिलास ते विचारव टंद्रे हुंदे रहे पंड़ जी ने प्रशन किता महराजी आप जी पूजा किस तरह करते हो साल गराम तुलसी माला आध कुछ भी आप जी दे पास नहीं है सादगुर जी दा इशारा पाके पाई मर्दाने ने रबावनू बसंत हिंडोल राग विच तुन काया ते बाबा जी ने अपने रसीले गले विच ओं यों गायन किता साल गराम बिप पूज मनावो सोकरत तुलसी माला राम नाम जप बेडा बांधो दया करो दयाला पंड़ जी तो अड़ा साल गराम दा पूजना अते तुलसी दी माला दा पैनना आद कलर वाली पैली नू सिंजन जां कची टैर ही कांद पर चूना थपन ने आई है ऐसा करके जनम क्यों गवा रहे हो जे संसार सागरतों पार होना जोंदे हो ता सुचजी किर्थ अते राम नाम दे सिम्रंदा बेडा बननो उस राही तुसी पावसागरतों पार हो सकोंगे पंड़े जी ने शंका की ती ते कहा महराजी जे साड़े साल गराम अते तुलसी माला कलरा सिंजन तो लहन ता तो अड़े ख्यालविच सफल सिंचन केड़ा है सद्गुरु जी महराज फिर बोले कर हर हट माल टेंड परोवो तिस भीतर मन जोवो अमरत सिंचो परो क्यारे तौ माली के होवो काम करो दो एकरो बसो ले गोडो तरती पाई जियों गोडाय त्यों तुम सुख पावै किरतना मेटेया जाई पंडजी सफल सिंचनता सुचजी करनी वेच है हर कथा दा हल्ट माल टे टिंडा बनाओ इहे हल्ट नूच लोण लई आपना मन जोवो अर्थात तो अडे मान अंदर आपने हथी नेक करनी करन दा उमा होवे अजेहे उमा विच्चों एक खेडा तथा रास उपजेगा उस रास रूपी अमरत नाड जो तो अड़ा अंताय करन पर पूर हो जावे ता फिर ऐसे अंताय करन दी संबाल करन वाला साई दिलांदा मालक तो अनू अपना बना लवेगा जदा तुसी मालक दे हो गए ता काम करोध आदक जो तो अड़े अमरत नो लोट ले जान दे हन तो अड़े गोले होके रैन गे सगो जिमें खुर्पिया नाड तरती गोड के पहली विचों का आसपूस ते वदू बूटियां पोट देतियां जान दिया हन अपने उगाए फसल दी संबाल किती जान दी है एवे ही तो अड़े अंदर दा काम खुआशां अमरत रूपी फसल दी संबाल अते करोध रूपी जड़ी बुटियां मंदियां वाशनावादे नाशकर्न वल लग जान गे इस तरह काम करोध आद दुष्ट शक्तियां वी तो अड़ी सेवा वेच लग जान गिया जदो तुसी अपने अंतरात में ऐसी गुड़ाई करोगे ता तुसी सुख पाऊंगे अते तो अड़ी इस प्रकार्दी कीती केर्थ कदी वी अजाई नहीं जाएगी पंड़ जी दी तसली हो गई बहुत प्रभावित होए ता गुरु जीने इस शब्दियां आखरी पंगतियां उचारियां बगले ते फुन हंसला होवे जे तु करे दे आला प्रणवत नानक दासन दासा दया करो दे आला इस तरह बगले नीच मनुखवी हांस उत्तम पुर्ष बन जान देहन पर हे प्रभु ए ताही संबभ हो सकदा है जे तु दया करे मेरी दासा दे दास नानक दीता एहो बेंती है कि हे मेहरबान प्रभु असा जीवां उत्ते वी तु दया द्रिष्टी रख ए सुनके पंड़ जी गदगद हो गए अग्यांदा अंदेरा दूर हो गया आत्मा निर्मल हो गई साथगुर जी दे पूरण शर्दालू आते अनेन सेवक बन गए प्रसन चित हो के बेंती किती ए जगत उदार पिता जी आपने बड़ी किरपालता किती है इस कांशी नू पागलाए हन अते दास नू निवाजा है आप जी कुछ समा एथे रह के कांशी वासिया नू उपदेश देन दी किरपालता करो गुरू जी ने गुपाल पंड़त नू तीरज दिन्दे होई के हा के हाँ पंड़त जी असी कुछ समा जरूर एथे रहांगे ताँ गुपाल पंड़त महराजी पसों आगया लेके कारचल आगया गुपाल पंड़त ने कारजा के परवार नू खुश खबरी सुनाई आज साठे बाग वेच पाग लगे हन एक मन महोनी सूरत रबदारू महा पुर्ष ओ थे आब एठे हन जीना दे दर्शन करन नाग तान मन ठंड़ा हो जानदा है एस उनके दुझे देन कारदे साब प्रीमिया ने आके दर्शन किते होर भी बहुत शरदालुआ ने दर्शन किते कीरतन ते वाहिगुरु नाड जुडन दे उपदेश सर्वन किते एसे तरह इस बाग विच हर रोज साथ संग हुंदा दूरों दूरों संगता ओन लगिया जे कोई मनोरत लेके साथगुरु जी दे चरना विच पुजदा सी साथगुरु जी सबना दियां इच्छामा पूरन करदेशन सारी कांशी विच बाबा जी दी जैजाकार होन लग पई ओस समय पंड़ चतुर्दास नामदा एक महा विदवान कांशी विच रेंदा सी जिस दी पारी मानता सी प्रंतु उसनों होमेदा दीरग रोग लगा होया सी ओस हमिदा सी के एस समय संसार पर विच ओस वरगा कोई विदवान नहीं इसने कई विदवाना नाल शस्त्र अर्थ रहीं विजे प्राप्त किती सी इस दी तरक परी दली लगे कोई भी टेक नहीं सी सकदा उसनों अपनी विदवता ते बहुत मान अते हंकार सी ओसे दी सोबा मान अते प्रतिष्टा वेक के सहार नहीं सी सकदा अते एसे को मंड करके ओसे हर किसे दी निरादरी करया करता सी जदो उसने सुनया के काशी विच कोई ऐसे महापुर्शाय हन जिना दी शोबा, खुशुववांग चार चुफेरे खिलरी होई है अते लोकां दी पीड ओना पास लगी रेंदी है शर्दालू ओना दी दर्शन करके अते ओना पास उबदेश लेके अपना जीवन सवार देहन ता पंड़त चतुर दास इरखा दी अगनी नाड जाल उठेया के ऐसा कौन आया है कुझी ही दिना विच उस दी उस्तत सारा शहर करन लग पया है अते मेरा कोई भी नाम नहीं लेंदा उसने अपनी विदवता दे आसरे शिरीगुर नानिक देव जीनू शेस्तर अर्थ विच उल्जा आके ओना ते विजय प्राप्त करन दा पक्का निश्चे कीता उस दा ख्याल सी के गुरु जी उस दी विदवता परे परशना दे उत्तर नहीं दे सकनगे अते लोकी ओना दी उपमा करनो हट जानगे फेर इस दी अपनी मानता कायम हो जाएकी ए विचारां करदा होया पंडत चतुर दास अपने कई संगी साथियां सहित एक देन गुरु जी दे पास पुझा पंडत चतुर दास ने जदो गुरु महरा जी दे ते जस्वी चेहरे ते नूर डल का मार दा विख्या ता उस दे हिर दे तो जन्मा जन्मांत्रां दी मैर उत्रनी शुरू हो गई गुरु महरा जी दी इको तकणी नाल ही हो आपा पो ले गया मान शांत हो गया प्रन्तु अजे कुझ कसर बाकी सी होमे दा कंडा अजे कुझ रड़का मार रहा सी सेने मर अवस्था वेच कैन लगा के महरा जी मैं आप जी नाल कुझ प्रशन उत्र करन ले आया हां आगया हो वे ता कुझ प्रशन करा गुरु जी ने कहा पंड़त चत्रदास जी तुसी जे कर कुछ प्रशन उत्र करने ही हन ता इस बाग दे अंदर एक कुता है किसे समे ओवी एथे दा एक पारी विदवान पंड़सी प्रंतु किसे कारण करके होण कुते दी जून पोग रहा है तुसी उसनों एथे लियाओ ता ओ तो अड़े सारे प्रशना दा उत्तर दवेगा असी ता एना वाद विवादा वले चगड़ें वेच नहीं पेना एहे बचन सुन पंड़त चतुर दास हैरान हो गया सोचन लगा कि ए मेरे नाड मखौल कर रहे हन कैन लगा महराजी एक किमे हो सकदा है कुता भी कदी किसे दे प्रशना दे उत्तर दे सकदा है महराजी ने कहा के जाओ तुसी उसनों साठे पास लेके आओ महराजी दा इशारा पाके पंड़त जी कुछ कदमा दी वेत्ते गए ता एक कुता बेठा नजर आया उसनों आण हाजर किता जदो गुर्णानिक देव जी ने किरपा द्रिष्टी द्वारा कुते वाल तक्या ता वेख दिया ही ओहो एक सुंदर्स रूप तोती, जन्जू, तेलक माला आध चिन्ना वाला, एक विद्वान पंड़त बैठा नजरों लगा सारे पंड़त, अते होर लोकी हैरान होगे के एक ही अश्चर्ज कौतक होया है पर सामी कुजना आवे सारे हत जोड के बेंती करन लगे के माहरा जी एह की कौतक है एह कुते दे रूप विचाया है पर होने इस दा रूप बदल के योँ परतीत हो रहा है के कोई पंड़त जी माहराज बैठे हन किरपा करके दसो के असी कोई सुपनाता नहीं वेख रहे गुरु माहराजी मुस्कराए आख्या के इसनू पुछो ए तो अनू सब कुछ दसेगा ताप पंड़ता ने उसनू पुछया के आप कौन हो उसने यों कहना शुरू किता किसे समय मैं भी एसे कांशी दा रहन वड़ा अपने समय दा एक विद्वान पंड़त सी मेरा भी तो अडेवां एहो कर्म सी के जे कोई महापुर्ष सादू, संत, महात्मा जोगी सन्या सी एथे हो दा सी मैं अपने एरखालू सुबा आ करके एथे टेकर नहीं सी दिन्दा शस्तर अर्थ राही उना नू निर उत्र करके कांशी नगर चुन ठा जिन्दा सी एक समय एक महापुर्ष थे आये उना नाड़ प्रशन उत्र कर देया काफी समा बतीत हो गया पर फिर भी मैं उना दा खेड़ा शेटन विच नहीं सी ओंदा ता सैसुबा ही उना दे मुक्तों निकल गया कि क्यों कुत्यां दी तरह पोंगदा है एए बचन सुनके मैं समझया के मेनू स्राव मिल गया है महापुर्ष थे जोड़के बिने किती के महाराजी मेरे ते एह किरपा करो ते दसो के मेरा पार उतारा के में आते कदों होवेगा मैनू कुत्य दी जूंतों छुटकारा कदों मिलेगा ता ओना ने कहा के कल जुगदे समें शीरिगुर्णानिक देव जी थे ओन गे ओना दी किरपा द्रिष्टी तेरे उत्ते पवेगी ता तेरा उधार होवेगा सो मैं ओस समेतों इस शुब कडी दी उडीक विश्था जो मेनू होन नसीब होई है तुसी जल्दी करो जो पुषणा है पुछो मैं एना महापुर्षा दी किरपा द्रिष्टा द्रिष्टा आते निवर्ता सहित बेंतियां करन लगे के असी अलपक जीव समे नी सके के आप जी कल युग दे अवतार शिरिगुर्णानिदेव जी सानू दर्शन दे रहे हो सानू बक्षलो आते साड़े उत्ते आपनी किरपा द्रिष्टी करो आपने पवित्र मुखार बिंदवारा सानू शूब उपदेश देन दी किरपालता करो जिस नाल अग्ये चलके साड़ावी पार उतारा हो सके जो सरनावै तिस कंठ लावै एह बेर्द स्वामी संदा बिनवंत नानक हर कंठ मिलेया सदा केल करन्दा गुरु महराजी ने ओना नू सत्यात अरम्दा उपदेश देंदे होए के हा के पंड़ जी तुसी दिखावे मातर करम कांड कर रहे हो अते सदारन लोकानू परमापुलेख्यां वेच पा रहे हो एना करमा कांडा राही मुक्ति दि प्राप्ति नहीं हो सकदी जा तक तुसी वाहे गुरु दाते आंतर के सिम्रन नहीं करोगे पंड़ चतुरदास क्यान लगा के महराजी केडे करम दखावे दे अते केडे करम सचे हन ता उस समय शिरिगुर नाने देव जी ने सैंस्क्रिती दे पहले चार सलोक कुचारन किते जो शिरिगुरु गरंसाव जी दे आंग तेरा सो तरवंजा दे यो दरजहन एकों आंकार, सत नाम, करता पुरक, निरपाओ, निरवैर, अकाल मूरत, अजुनी, सहपं, गुरपरशाद, सलोक महला पहला पड़ पुस्तक संध्या बादं, सिल पूजस बगलस माधं, मुख चूट भिपुखन सारं, त्रै पालती हाल बिचारं गुरुजी महरा जीदे, मुखार बिंतों, एही दैवी अते संसार समुंदरतों, पार करनवाली अलोकिक बानी, सर्वन करंदी देर सी के सब दे सीस, निमरता ते शर्दा दे नाग, शिरिगुर नाने देवजी दे चरना ते चोक गए, मान निर्मल हो गया ओदर कुते दा सुरूप ते आके बैठे, पंडद गंगार आमते, सादगुर जी दी किर्पा द्रिष्टी पई, ता उसने भी हाथ जोड़के, आमते में नमसकार किती, अते ओस रूप नो भी ते आग देता, जियों जल मैं जल आए खटाना, तियों जोती संग, जोत समान उस पंडद जीव आत्मानू गुरु महराजी ने सिद्धा बैकुंट ताम विच पेज़ दता, यह सुंदर नजारा वेख के सारे दर्शक विसमास रूप होके कहन लगे, तन गुरु नानक, तन गुरु नानक, तन गुरु नानकु पंडद गुपाल शास्त्री ने हाथ जोड के बेंती कीती, महराजी आप जीदे चर्न पैन करके इह बाग पवित्र हो गया है, होन ए बाग मेरा नहीं रहा, आज एह बाग मैं आप जीदे चर्ना विच पेट कर रहा हां, अते एह आप जीदा है, सो उस दिन तों इस दा नाम गुरु बाग पर सिद्ध हो गया, इह गुर्दवारा, गुरु बाग, रेलवे स्टेशन तों, डेड मीलते महला कमच्छा विच है, सिख राज मगरों, सरदार लैना सिंग बहादर, सरदार देशा सिंग देश पुतर, सरदार नौदा सिंग, मजीठा वासी शेर गिल, अते राणी शीरिक और आद, गुरु परकतां, प्रापत कितियां, खूब इच लगी सिल, मजीठा खांदान वलों किती सेवा दी, एह अटाल यादगार है, जो आउदियां पीडियां नू सदा ही प्रेर ना दे रही है, अते देंदी रहेगी, होईया आप उल्ला चुकादी खिमा बक्षणी जी, दास नू मारी वर्दी चय जया को, रेख़ी खिमा जैदिया और और रहेता है, जो आए वक्षणी जाख़ भाड़ां किति सा इल व